नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम DataInterpretation के क्वेश्चन देखने वाले हैं, वो भी आपके 9 October 2020 के सेकंड शिफ्ट में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके, किस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है। ग्रुप में बहुत सारे बच्चों ने बताया था कि मैम इसका वीडियो बना दीजिए, तो इसी हेतु से यहाँ पर ये वीडियो बनाया गया है। I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आएगा और वीडियो आपको पसंद भी आएगा। ओके, तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, इसमें आपके कोई भी पैसे नहीं लगते। ओके, तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें ताकि उनकी भी यहाँ से हेल्प हो जाए। ओके, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियोस डाले जाते हैं, जैसे कि पेपर वन के रिलेटेड जो भी यूनिट है, यूनिट वाइज मैंने यहाँ पर वीडियोस डाले हुए हैं मेरे चैनल पर, तो आप आपको वो भी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। साथ ही साथ आपको जो भी पीएचडी की एंट्रेंस एग्ज़ाम जो आती है उसकी एडमिशन की जो भी नोटिफिकेशन होती है उसके भी रिलेटेड वीडियो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, और डेली करंट अफेयर्स के भी वीडियो डेली यहाँ पर डाले जाते हैं। ओके, तो इतना सब कुछ आपको मेरी इस चैनल पर मिलने वाला है, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियोस डाले जाते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। ओके, तो चलिए दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन की ओर। सबसे पहले हर बार बताती हूँ उसी तरीके से आपको यहाँ पर क्या करना है कि सबसे पहले सूचना जो दी जाती है आपको टेबल के ऊपर, उसे अच्छे से एक बार रीड कर लेना। ओके, उसके बाद आपको क्वेश्चन को देखना है। तो चलिए सबसे पहले इस सूचना को पढ़ लेते हैं। क्या है, नीचे दी गई तालिका में वर्ष 2015 से 2019 तक छह अलग अलग देशों से तेल आयात के आंकड़े मिलियन टन में दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि यहाँ पर ये सारे देश हैं, यहाँ पर टेबल में देख लीजिए एक बार। ओके, ये सारे देश हैं, ये सारे आपके ईयर्स दिए हुए हैं, और ये जो आंकड़े दिए हैं वो आपके क्या हैं, सारे के सारे हैं आपके तेल आयात के आंकड़े हैं, और वो भी किस में है, मिलियन टन में है। किस में है, मिलियन टन में। ओके, ये आपको याद रखना है। चलिए यहाँ तक क्लियर हुए, ये सारे आंकड़े किसके हैं, ये सारे आंकड़े आपके मिलियन टन में दिए गए। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कहना चाहते हैं दोस्तों, क्वेश्चन को अगर समझ लिया तो आंसर तुरंत ही आप ले ला पाओगे। ओके, चलिए यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि कुल मिलाकर सभी वर्षों के लिए इराक से तेल आयात के औसत और वेनेजुएला से तेल आयात के औसत का अनुपात क्या है। देखिए यहाँ पर आपको क्या पूछा जा रहा है कि इराक, इराक कहाँ पर, यहाँ पर है, वेनेजुएला कहाँ पर, यहाँ पर है। अब देखिए यहाँ पर क्या बताया कि इसका इराक का औसत यानी कि इराक का एवरेज, ओके, और वेनेजुएला का एवरेज आपको निकालना है, और फिर उसका क्या निकालना है, अनुपात निकालना है, यानी कि इन दोनों का आपको क्या करना है, रेशियो निकालना है। क्या निकालना, अनुपात का मतलब क्या होगा, रेशियो। ओके, तो ये काम आपको करना है। तो सबसे पहले आपको इराक के एवरेज निकालने होंगे, उसके बाद वेनेजुएला की एवरेज निकालने होंगे और बाद में रेशियो निकालना होगा। अब देखिए रेशियो के बारे में पहले एवरेज के बारे में बता देती हूँ। तो एवरेज का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है दोस्तों, तो पदों की, पदों, पदों की संख्या का योग, पदों, सॉरी, पदों का योग, इसी तरीके से लिख दीजिए, पदों का योग, ओके, पदों का योग और यहाँ पर पदों की संख्या, पदों की संख्या, ओके, इस तरीके से। ये फॉर्मूला रटने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ऐसे ही आपको पता चल जाएगा। पदों का योग क्या होता है, तो देखिए ये सारे पद हैं, ओके, ये सारे क्या है, पद हैं। ये इराक के थे, ये वेनेजुएला के हैं। तो देखिए यहाँ पर पद इराक की अगर निकालनी है एवरेज तो इन पदों का क्या करना पड़ेगा, आपको योग करना पड़ेगा। और उसके बाद पदों की संख्या जो दी है ना, वो पदों की संख्या कितनी है, तो एक है, दो है, तीन, चार और पाँच है। ओके, इसी तरीके से वेनेजुएला का भी एवरेज आपको इसी तरीके से निकालना होगा। ओके, चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखते हैं किस तरीके से एवरेज निकालते हैं। सबसे पहले हमें एवरेज निकालना है, उसके बाद ही हमें क्या मिलेगा, रेशियो मिलने वाला है। ओके, चलिए तो सबसे पहले हम किसका एवरेज निकालते हैं, तो सबसे पहले इराक का निकालेंगे, उसके बाद निकालेंगे वेनेजुएला को। ओके, यहाँ पर लिख देती हूँ एवरेज, यहाँ पर लिख देती हूँ एवरेज, और इन दोनों का हमें क्या निकालना है, रेशियो निकालना है। चलिए अब देखिए एवरेज निकालना क्या बताया था मैंने, पदों का योग, तो कर लीजिए, यहाँ से ही आप कर ले कर सकते हैं ना, तो कर लीजिए। आठ चार बारह, बारह दो चौदह, चौदह छः बीस, ओके ज़ीरो, यहाँ पर आ गए दो, दो पाँच सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह सात कितना होगा तेईस, तेईस चार सत्ताईस। ओके, यहाँ पर आ गए आपके सत्ताईस, यानी कि नीचे सात तो ऊपर दो, दो एक तीन, तीन एक चार, पाँच छः सात आठ। चलिए कितना मिला पदों का योग, हमें कितना मिला दोस्तों, यहाँ पर इराक के पदों का, यहाँ पर मैं आई लिख देती इराक का। ओके, आई इराक का योग कितना मिला पदों का, सतासी मिला। ओके, चलिए अब वेनेजुएला की बात करते हैं, तो वेनेजुएला का योग यहाँ पर लिख देती हूँ। चलिए कर लो योग, तो दो, दो छः आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, चौदह छः कितने होंगे, चौदह छः बीस, यानी कि ज़ीरो। और यहाँ पर आ गए आपके दो, दो सात नौ, नौ सात कितने होंगे, नौ सात सोलह, सोलह सात तेईस, तेईस दस तैंतीस, तैंतीस नौ कितने होंगे बयालीस। तो ये मिल गया आपका क्या, वेनेजुएला का योग, और यहाँ पर आपको मिल गया इराक का योग। अब एवरेज निकाल लीजिए, बहुत ही इजी है ना। तो देखिए क्या होगा, पहले इराक का निकालते हैं एवरेज, क्या निकलता है, तो सत्तासी योग आ गया आपका। टोटल संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, तो लगा लीजिए यहाँ पर पाँच। ओके, अब यहाँ पर निकालेंगे वेनेजुएला का सॉरी वेनेजुएला का एवरेज, यहाँ पर एवरेज, ओके। चलिए इनका एवरेज योग कितना मिला हमें, बयालीस। चलिए बयालीस लिख देते हैं और नीचे कितनी संख्या है, दोनों में सेम ही होगी ना, तो यहाँ पर पाँच है, देखिए तो यहाँ पर पाँच लिख दीजिए। चलिए अब जितना कटता है काट दीजिए। तो देखिए पाँच ही करना पाँच कितने बचे, आठ में से पाँच आएंगे तीन सात, तो पाँच सीते पैंतीस है ना, पैंतीस। तो अब कितने बचे, पाँच सीते पैंतीस, सैंतीस में से पैंतीस जाएंगे तो दो रहे है ना। अब देखिए आगे कुछ भी नहीं, पॉइंट लगा लो और फिर दो, यानी कि यहाँ पर कितने दो थे, जीरो लग जाएंगे तो कितने होंगे, पाँच चौक बीस, यानी कि आंसर कितना मिल रहा है, सत्तर पॉइंट चार, ओके। उसके बाद वेनेजुएला का एवरेज निकालो। देखिए इस तरीके से अगर आपको नहीं आता है तो आपको ना छोटे बच्चों की तरह इस तरीके से करना पड़ेगा, सत्तासी बटे पाँच, ओके। तो देखिए पाँच एक करना पाँच, ये तीन ऊपर से उतार लिया सात, पाँच सीते पैंतीस और यहाँ पर सैंतीस में से पैंतीस जाएंगे दो, और पॉइंट लगा लो, आगे कुछ भी नहीं है, जीरो लगाकर नीचे उतार लो, पाँच चौक बीस। अब देखिए बीस में से बीस जाएंगे तो जीरो, ओके, आ गया आपका सत्रह पॉइंट चार। तो ऐसे इसी मेथड से ट्राई करें, ये ऐसे छोटे बच्चों की तरह हमें करने की ज़रूरत नहीं है, अब हम बड़े हो चुके हैं ना। चलिए अब बयालीस बटे पाँच क्या करेंगे, तो आठ पंजे चालीस, बयालीस में से चालीस जाएंगे तो दो रहेंगे, ओके। यहाँ पर लगा लो पॉइंट दो, यानी कि पाँच चौक बीस, आठ पॉइंट चार आपका ये मिल गया आपको वेनेजुएला का, ये मिल गया आपको एवरेज किसका, आ, इराक का। चलिए इराक और वे-, वेनेजुएला का आपको एवरेज मिल गया। अब क्या निकालना है दोस्तों, अनुपात निकालना है। तो मैंने अनुपात में क्या बताया, अनुपात किस तरीके से लिखोगे, इराक बटे वेनेजुएला, ओके, इस तरीके से लिखा जाता है। या तो फिर आप इराक जैम वेनेजुएला इस तरीके से भी लिख सकते हो, ओके। चलिए अभी हम इसे सॉल्व करते हैं। इराक का कितना मिला, सत्रह पॉइंट चार, यहाँ पर वेनेजुएला का कितना मिला, आठ पॉइंट चार, है ना। अब देखिए पॉइंट से पॉइंट के बाद कितने हैं अंक, एक एक है ना, तो अगर दोनों में सेम है ऊपर नीचे तो पॉइंट पॉइंट को उड़ा दीजिए, काट दीजिए, ओके। क्यों कटेंगे वो भी मैं आगे आपको बता देती हूँ बाद में, ओके। चलिए अब हमें मिला कितना, एक सौ चौहत्तर, और यहाँ पर मिला चौरासी। चलिए अभी जितना कटता है काट दीजिए, दो से अगर कटता है तो पहले दो से काटिए, तो देखिए आठ दूनी सोलह और यहाँ पर वन रहेगा, वन चार सात दूनी चौदह, यानी कि सत्तासी आ गया। यहाँ पर दो से काटे, ऊपर दो से काटा है तो नीचे भी दो से काट लीजिए, तो देखिए चार दूनी आठ, दो दूनी चार, ओके। तो यहाँ पर भी दो से क्या हुआ, कट गया। अब देखिए दो से नहीं, यहाँ पर सात है ना, तो तीन से काटने की कोशिश कीजिए, तो तीन दूनी कितना होगा, छः होगा, तो ये आठ में से छः जाएगा तो दो दो और यहाँ पर सात यानी कि सत्ताईस, तो नौ तीन सत्ताईस, ओके।
अब देखिए यहाँ पर ऊपर हमने तीन से काटा ना इसे सत्तासी को, तो अब बयालीस को भी हम क्या करेंगे, तीन से ही काटेंगे। कैसे काटेंगे, तो तीन इकन्ना तीन, यहाँ पर एक बचे, एक और दो कितने बारह, तो चार तीन बारह, ओके। तो यहाँ पर आ गए आपका चौदह, ओके। अगर इस तरीके से नहीं आता है तो मैंने क्या बताया आपको, आपको क्या करना है, इस तरीके से भी आप कर सकते हो, ओके। लेकिन इस तरीके से आपको सीखना चाहिए क्योंकि हम बड़े हो चुके हैं तो हमें इसी तरीके से सीखना होगा। चलिए आपको मिल गया आई, कितना मिला आपको, आई मिला आपको ट्वेंटी नाइन और आपको वी मिला है कितना, चौदह, ओके। वी जो है हमारा कितना है, चौदह है ना, इस तरीके यहाँ पर देख लीजिए। चलिए तो आपको रेशियो कितना मिल रहा है दोस्तों, रेशियो मिल रहा है आई जे एम वी, यानी कि इसे हम इस तरीके से लिख सकेंगे, आई की जगह उनतीस लिख दीजिए और जे एम कर दीजिए और यहाँ पर ये वी की जगह चौदह है तो चौदह कर दीजिए, तो ये आपका आ गया आंसर दोस्तों, ओके। तो यहाँ पर चौ उनतीस जे एम चौदह कहाँ पर है, तो आप कहेंगे बी में है ना, तो बी is the correct answer. ये आंसर आपका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। अब देखिए यहाँ पर आप पूछ रहे थे ना, आपको होगा कि ये पॉइंट पॉइंट क्यों कटा, तो देखिए यहाँ पर बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर सत्रह पॉइंट चार लिखा था ना, उसके बाद आठ पॉइंट चार लिखा था, तो इसका मतलब क्या होता है कि पॉइंट को अगर हटाना है आपको तो एक सौ चौहत्तर लिखिए और यहाँ के पॉइंट के बाद कितने अंक है तो एक है, तो एक के पीछे उतनी शून्य लगा दीजिए, जितने अंक होते हैं उतने शून्य लगा दीजिए और उसे नीचे रख दीजिए, तो ये दस हो गए। अब देखिए अभी हमारे पास नीचे भी संख्या है तो उसे भी हमें करना पड़ेगा, तो क्या करना, नीचे की संख्या को यहाँ पर से पॉइंट हटा लीजिए और लिख लीजिए चौरासी, और यहाँ पर पॉइंट के बाद कितने अंक है तो एक है, तो एक के बाद एक ज़ीरो लगा लो। अब देखिए क्या हुआ, दस से दस कट गया ऊपर नीचे, तो रहा है कितने एक सौ चौहत्तर और नीचे रहे आपके चौरासी, ओके। तो हो गया है यही कंडीशन। बस इसीलिए मैंने बोला कि पॉइंट के बाद अगर सेम रहता है, पॉइंट पॉइंट के बाद एक अंक है और नीचे भी पॉइंट के बाद एक अंक है, तो पॉइंट पॉइंट को काट लीजिए। अगर पॉइंट के बाद मान लीजिए यहाँ पर दो अंक है और पॉइंट के बाद यहाँ पर एक अंक है, तो आपको एक ज़ीरो लगाकर इस तरीके से दस तो लगानी पड़ेगी, ओके। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। चलिए यहाँ पर हमारा आंसर ये आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन बता रहा है कि वर्ष 2017 में ईरान से तेल आयात का कुल मिलाकर सभी वर्षों में ईरान से कुल तेल आयात का लगभग कितने प्रतिशत है। देखिए सवाल अगर समझ में आ गए ना तो डीआई बहुत इजी होता है। तो देखिए वर्ष 2017 की बात की गई, चलिए चले जाते हैं 2017 की और हमने टिक कर लिया, ओके। अब देखिए किसकी बात की गई, ईरान की, तो आ जाइए ईरान पर, ओके, ईरान पर टिक कर लिया। अब देखिए क्या बता रहा है कि तेल आयात का कुल मिलाकर सभी वर्षों का। अब देखिए तेल आयात का कुल मिलाकर सभी वर्ष कौन से होंगे, तो यहाँ से यहाँ तक के सभी वर्ष होंगे ना। तो सभी वर्षों में ईरान से कुल तेल आयात का, तो इसका जो भी कुल तेल आयात होगा ना, उसके कुल तेल आयात का लगभग कितना प्रतिशत है 2017। ओके, क्या कहना चाहता है कि ईरान का जो टोटल तेल आयात है उनमें से 2017 में उसने कितने प्रतिशत तेल का आयात किया है। ओके, ये बताया गया है, कितना प्रतिशत पूछा गया है, वृद्धि या कमी नहीं पूछी गई, सिर्फ प्रतिशत पूछा गया है। ओके, तो चलिए किस तरीके से बनेगा। अगर प्रतिशत अगर पूछता है तो मैंने क्या बोला था, प्रतिशत अगर पूछता है तो आपको क्या करना पड़ेगा कि जिनका प्रतिशत, जितने प्रतिशत है, कितने प्रतिशत किसकी तुलना में है। तो देखिए यहाँ पर टोटल की तुलना में 2017 का पूछा गया है ना, तो 2017 वाला जो पूछा गया ऊपर लिख दीजिए। ओके, 21.2। ओके, ये आ गया आपका क्या कि आपको पूछा गया था कि कितने प्रतिशत है 2017 का, तो 2017 वाला आपको यहाँ पर ऊपर उसके आंकड़े लिख देने हैं। अब देखिए क्या है, टोटल आयात तो हमें निकालना पड़ेगा, तो टोटल आयात कैसे निकलेगा, योग करेंगे तभी तो निकलेगा, है ना। तो चलिए योग कर लेते हैं, पाँच आठ तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, बीस पाँच पच्चीस, यहाँ पर पाँच ऊपर आ गए दो, दो एक तीन, तीन एक चार, चार आठ बारह, बारह सात कितने होंगे उनतीस, उन्नीस, ओके सॉरी उन्नीस। अब देखिए उन्नीस, उन्नीस का नाइन ऊपर आ गए दो, दो एक तीन, तीन दो पाँच, पाँच दो सात, सात एक आठ, आठ एक नौ, कितने आए ninety nine point five. Okay, तो यहाँ पर लिख दीजिए, नीचे टोटल लिखना है 99.5। ओके, अब देखिए प्रतिशत में लाना है ना, तो प्रतिशत में जब भी लाना होगा तो मैं क्या बताती हूँ हर बार आपको कि गुना कर दीजिए 100 से। प्रतिशत में अगर लाना है तो 100 से आपको गुना करना पड़ेगा। चलिए अब मैंने आगे क्या बताया, पॉइंट के बाद जितने सेम रहते हैं तो उसे पॉइंट पॉइंट को हटा लो, पॉइंट पॉइंट को हमने हटा लिया। यहाँ पर आपको दो सौ बारह बटे नौ सौ पंचानवे इंटू हंड्रेड मिल गए। ओके, अब देखिए क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, इसे पहले मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो 212 को हम 100 से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने मिलेंगे आपको, तो मिलेंगे दो एक दो ज़ीरो ज़ीरो। ओके, ये मिल गया इक्कीस हज़ार दो सौ। अब देखिए नीचे कितना है, नाइन नाइन फाइव, चलिए नाइन नाइन फाइव लिख दीजिए। अब देखिए क्या करना है, इसको भाग कर लेना है। तो चलिए बहुत इजी तरीके से फटाफट से छोटे बच्चों की तरह कर देते हैं। नाइन नाइन फाइव, ओके, यहाँ से भी वो कट सकता है, जितना काटोगे तो कटेगा, लेकिन इस तरीके से करेंगे तो परफेक्ट आंसर मिल जाएगा। चलिए नौ सौ नौ, नाइन हंड्रेड नाइन फाइव है, यानी कि नाइन नाइन फाइव को अगर हमें भाग करना है तो यहाँ पर तीन अंक अगर लेते हैं तो यहाँ पर दो सौ बारह है, तो इससे क्या है वो छोटी है, यानी कि हमें चार अंक लेने पड़ेंगे, है ना। तो यहाँ पर चार अंक ले लेते हैं हम यहाँ से यहाँ के, ओके, दो हज़ार एक सौ बीस है। तो चलिए नाइन नाइन फाइव को दो हज़ार एक सौ बीस से हमें क्या करना है, भाग करना है। तो अब देखिए क्या है कि दो हज़ार यहाँ पर देखिए नौ नौ फाइव का अगर वन से गुना करते तो वही की वही संख्या मिलेगी। अब दो से गुना करो कितना मिलता है, पाँच दूनी दस, यहाँ पर वन, नौ दो अट्ठारह, अट्ठारह एक उन्नीस और नौ दो अट्ठारह। ओके, यहाँ पर अट्ठारह नब्बे आपको मिल गए। अब देखिए यहाँ पर ना लॉजिक दौड़ाने की ज़रूरत है और कुछ भी नहीं। देखिए यहाँ पर तीन से गुना करेंगे तो कितना मिलता है, पाँच तीन पंद्रह, यहाँ पर वन, नौ तीन सत्ताईस, एक अट्ठाईस, यहाँ पर दो, नौ तीन सत्ताईस, दो उनतीस। ओके, कुछ लोग इस तरीके से गुना करने बैठ जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ये सोचिए कि ये जो नाइन नाइन फाइव है वो किसके करीब है, तो आप बोलेंगे एक हंड्रेड के करीब है ना, हंड्रेड में से कितने कम हो रहे हैं, पाँच कम हो रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर आप हंड्रेड का पहाड़ा पढ़ते हो तो एक हज़ार को दो से गुना करेंगे तो दो हज़ार मिलेगा, है ना। अगर दो हज़ार मिल रहा है तो अगर हज़ार में से पाँच कम हो रहे हैं तो दो हज़ार में से कितने होंगे, दस कम होंगे। तीन हज़ार में से पंद्रह कम होंगे। अगर दस कम करते हो तो आपको नौ सौ नौ नाइन नाइन फाइव का दो गुना कर मिल जाता है। ओके, क्या मिलता है, नाइन नाइन फाइव का दो गुना आपको, सॉरी हाँ दो से गुना आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ओके, तो चलिए यहाँ पर सॉरी हंड्रेड में से हमने कितने माइनस किए, पाँच माइनस किए है ना, तो कितने मिले, नाइन नाइन फाइव मिले। ओके, तो अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, दो हज़ार में से हमें कितने माइनस करने पड़ेंगे, दो हज़ार में से हम अगर आ, कितने माइनस करते हैं तो यहाँ पर देखिए नौ दूनी अट्ठारह एक उन्नीस, यहाँ पर वन आ गया, नौ दूनी अट्ठारह, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक ओके, यहाँ पर उन्नीस नब्बे आएगा, चलिए कोई बात नहीं। अब देखिए दो हज़ार में से दस माइनस करते तो कितना मिलता है, उन्नीस नब्बे मिलता है ना। अगर तीन हज़ार में से हम पंद्रह माइनस करते हैं तो कितना मिलेगा, तीन हज़ार में से पंद्रह को माइनस कर दो तो कितना मिलेगा, उन्नीस पचासी मिलेगा, है ना। तो ये आपका क्या हो गया, पहाड़ा हो गया आपका नाइन नाइन फाइव का। तो बहुत इजी वे से आप इस तरीके से हज़ार में से इतने काट कर आप कर सकते हो। ओके, पर फिर इस तरीके का करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। चलिए अभी देखते हैं क्या है। तो दो हज़ार हमें दो हज़ार के आसपास का चाहिए। ओके, अगर एक हज़ार को हम तीन से इंटू करते हैं तो उन्नीस सौ कितने मिलते हैं हमें, पचासी मिलते हैं ना, नहीं उन्नीस सौ पचासी कैसे मिलेंगे, तो उनतीस पचासी मिलेगी। ओके, उनतीस पचासी मिलेगी। तो हमें क्या चाहिए, हमें तो इक्कीस सौ चाहिए, यहाँ पर उनतीस आ गया तो दो से तो हम इसे गुना नहीं कर सकते। ओके, तो यहाँ पर क्या करेंगे, दो से हम क्या करेंगे, भाग कर देंगे। तो देखिए नौ नौ फाइव को दो से गुना करते तो हमें आंसर कितना मिलता है, उन्नीस नब्बे मिलता है। ओके, चलिए अब देखिए जीरो में से जीरो कट गया, दो में से नौ नहीं जाएगा इसलिए बारह, बारह में से नौ जाएगा तीन। यहाँ पर ए, यहाँ पर दशक लिया है तो एक में एक के ऊपर जीरो आ जाएगा। अब देखिए जीरो में से तो नाइन जाने वाला नहीं, तो यहाँ पर रख दीजिए दस, दस में से नौ जाएगा तो एक रहेगा। यहाँ पर दो में से एक कर लीजिए, एक में से एक जाएगा तो जीरो। इतनी तो तम आप लोगों को माइनस करना आना चाहिए, ओके। ये माइनस करना तो छोटे बच्चों को सिखाने वाली बात हो गई, लेकिन फिर भी कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको बेसिक नहीं पता होता, ओके, इसीलिए इस तरीके से सिखाना पड़ता है। चलिए कोई बात नहीं। अब देखिए कितना मिलता है हमें, यहाँ पर 130 मिला है ना। अब ऊपर से एक उतार लो जीरो, है ना। अब देखिए नौ नौ फाइव, तो नौ नौ फाइव को दो से इंटू किया तो कितना मिला था, उन्नीस नब्बे मिला था ना। ये तो तेरह सौ है तो उन्नीस नब्बे से कम है, यानी कि क्या होगा, एक से यहाँ पर गुना होगा, तो नौ नौ फाइव इंटू वन यानी कितना होगा, नौ नौ फाइव। चलिए माइनस कर लीजिए। देखिए यहाँ पर दस में पाँच, जीरो में से पाँच नहीं जाएगा ना, इसलिए दस में से पाँच जाएगा तो पाँच, यहाँ पर नौ आ जाएगा, नौ में से नौ जाएगा तो जीरो, यहाँ पर दो आ गए, दो में से नौ नहीं जाएगा तो यहाँ पर आ गए बारह, बारह में से नौ जाएंगे तीन, और यहाँ पर आ गए आपके जीरो, ओके। तो यहाँ पर जीरो कितने हुए, तीन सौ पाँच हुए। अभी देखिए क्या हो गया दोस्तों, यहाँ पर आंसर कितना मिल रहा है आपको, इक्कीस प्रतिशत मिल रहा है, ओके, इक्कीस मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पर देखिए ऑप्शन की ओर देखिए, कहीं पर भी पॉइंट के बाद कोई आंसर है तो नहीं है, पॉइंट वाला आंसर नहीं है, तो आपको पॉइंट की ओर अब आगे जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका लास्ट जीरो जो था वहाँ तक तो हमने ये प्रोसेस कर ली, ओके। तो यहीं से आपका आंसर बन जाता है। कुछ लोग ना पॉइंट में भी आंसर आंसर ढूंढने की कोशिश करते हैं, अरे भैया यहाँ पर देखिए तो सही, ऑप्शन में दिया ही नहीं है पर पॉइंट के बाद क्या ऑप्शन, ओके। तो आपको जब भी पॉइंट के बाद ऑप्शन नहीं दिया है दोस्तों, तो आपको क्या करना है कि जहाँ तक आपको पूछा गया है उतना ही आपको करना है, ओके। कुछ बच्चे ऐसे टाइम वेस्ट कर देते हैं, इसीलिए यहाँ पर ये सारी बातें, छोटी-छोटी बातें आपको याद रखनी होगी, ओके। आपको थोड़ी सी बोरिंग लग रही लग रही होगी, लेकिन ये बोरिंग होने वाली बात नहीं दोस्तों। ये ना जब भी डी आई करने बैठोगे तब ये छोटी-छोटी बातें आपको याद आएगी। तो चलिए यहाँ पर इक्कीस आंसर आ गए, कहाँ पर इक्कीस है, तो यहाँ पर सी में है, ओके। तो C is the correct answer. अब देखिए क्या होता है कि मान लीजिए यहाँ पर आपको बताया गया इक्कीस पॉइंट छः, यहाँ पर आपको दिया गया इक्कीस पॉइंट तीस तीन, यहाँ पर दिया गया इक्कीस पॉइंट फोर सिक्स, ओके, यहाँ पर दिया गया हो इक्कीस पॉइंट फोर एट। तो इस तरीके का जब होता है ना, तो ऑप्शन में अगर इस तरीके से पॉइंट दिए होते तो आपको पॉइंट के बाद जितने भी अंक आते हैं वो आपको करने पड़ेंगे, ओके। ऑप्शन के आधार पर आपको आगे की प्रोसेस करनी होती है। चलिए यहाँ पर हमारा आंसर क्या बन रहा है, इक्कीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है, दी गई अवधि के लिए कुवैत से तेल आयात में पिछले वर्ष के मुकाबले प्रतिशत वृद्धि या कमी का लगभग औसत क्या है। देखिए अब क्या पूछा जा रहा है, कुवैत, कुवैत कहाँ पर है ढूंढिए, यहाँ पर है। उसकी तेल आयात में पिछले वर्ष के मुकाबले, पिछला वर्ष यानी क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर देखिए 2016 है तो 16 का पिछला वर्ष कौन सा होगा, 15 है ना। फिर 17 का पिछला वर्ष 2016, अब देखिए 2018 का पिछला वर्ष 2017, 2019 का पिछला वर्ष यानी कि 2018। ओके, तो यहाँ पर यही बताया गया है कि कुवैत से जो तेल आयात होता है, ये जो तेल आयात हुआ है कुवैत का, उसमें पिछले वर्ष के मुकाबले प्रतिशत वृद्धि हुई है या कमी हुई है। तो जो भी हुई है, वृद्धि हुई हो या कमी हुई हो, उनका आपको क्या करना है, औसत निकालना है। ओके, क्या करना है, औसत निकालना है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए सवाल में आपको दो प्रोसेस करनी होगी। ओके, क्या करना होगा, दो प्रोसेस। एक तो सबसे पहले आपको पिछले वर्ष के मुकाबले हर साल की क्या निकालना होगा, प्रतिशत निकालना होगा। ओके, यानी कि प्रतिशत वृद्धि हुई या कमी। देखिए सिर्फ प्रतिशत नहीं पूछा है यहाँ पर, आपको क्या पूछा है, प्रतिशत वृद्धि या कमी। ओके, तो आपको प्रतिशत वृद्धि या कमी निकालनी होगी। उसके बाद जो भी आंसर सभी का मिलता है उसका आपको क्या करना है, एवरेज निकालना है। ओके, चलिए बहुत लंबी थोड़ी सी प्रोसेस है, कोई बात नहीं, लेकिन समझने की कोशिश कीजिएगा। तो सबसे पहले हम पिछले वर्ष का अगर निकालते हैं तो देखिए 2015 के आगे तो कोई वर्ष है नहीं, तो 2015 का तो निकलेगा नहीं। तो यहाँ पर क्या होगा, 2016 से स्टार्ट करेंगे। तो 2016 की अगर बात करते हैं तो अगर इसका प्रतिशत निकालना है, प्रतिशत वृद्धि निकालनी है तो क्या करेंगे, वृद्धि और प्रतिशत वृद्धि या कमी का मैंने क्या फॉर्मूला बताया हुआ है कि जो भी आपको दिया गया वर्ष और पूछा गया वर्ष, दिया गया वर्ष आपका क्या है, जो भी ईयर है पूछा गया वर्ष और दिया गया वर्ष, यानी कि 2015 और 2016 है ना। तो ये आपका दोनों जो ईयर है जिनके तुलना में आपको वृद्धि या कमी निकालनी है तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इन दोनों के आंकड़े का क्या करना पड़ेगा, डिफरेंस निकालना पड़ेगा। यानी कि इन दोनों का डिफरेंस ऊपर की ओर आएगा। ओके, और यहाँ पर नीचे की ओर क्या आएगा, तो नीचे की ओर पूछा पिछला वर्ष। ओके, कौन सा पिछला वर्ष, तो पिछला वर्ष कौन सा है, तो 2015 है। अगर 2016 की बात करते हैं तो उसका पिछला वर्ष होगा 2015। ओके, तो 2015 के जो भी अंक हो गए उसे आपको क्या करना पड़ेगा, नीचे की ओर रखना पड़ेगा। ओके, तो सबसे पहले हम उसे लिख देते हैं तीन तेरह पॉइंट नौ, ये पिछला पिछले वर्ष की यहाँ पर क्या संख्या लिखी जाती, इंटू हंड्रेड। अब यहाँ पर क्या आएगा, डिफरेंस निकालना है ना, तो इन दोनों का डिफरेंस निकालो। चौदह पॉइंट आठ माइनस तेरह पॉइंट नौ कितना होगा, तो देखिए आठ में से तो नौ जाएगा नहीं, तो अट्ठारह में से नौ जाएगा नौ, यहाँ पर तीन, तीन में से तीन जाएगा जीरो, यहाँ पर वन में से वन जाएगा जीरो, यानी कि क्या मिला आपको zero point zero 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 point नौ, जीरो zero point zero zero point नौ, ओके, ये मिल गया आपको। तो चलिए इस तरीके से 2016 का हमने निकाला है, तो यहाँ पर लिख देते हैं थोड़ा सा ज़ीरो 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 पॉइंट नौ, ओके, बटे तेरह पॉइंट नौ इंटू हंड्रेड। अब देखिए क्या करना होगा, मैंने क्या बताया था कि पॉइंट पॉइंट को हटा लो, हटा लिया। अब क्या मिल रहा है, नौ और यहाँ पर एक सौ उनचालीस। अब देखिए नौ और हंड्रेड को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना मिलेगा, तो आप बोलेंगे नौ सौ, तो यहाँ पर लिख दीजिए नौ सौ, ओके, और इज इक्वल टू, अब इनका आपको क्या करना पड़ेगा, भाग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चलिए भाग थोड़ा सा कर लेते हैं, नौ सौ बटे एक सौ उनचालीस। अब देखिए एक सौ उनचालीस जो है आपके तेर का अगर पहाड़ा पढ़ेंगे, ओके, तेर का पहाड़ा पढ़ेंगे तो आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा, ओके। तो तेर का पहाड़ा पढ़िए तो आपको पता चलेगा तेर पंचे पैंसठ, तेर छंग इठोतेर है ना, तेर से ते, ते तो तेर देखिए यहाँ पर एक सौ उनचालीस को आप ना तेर पंचे पैंसठ, तेर छंग इठोतेर है ना, तो यहाँ पर आप छः से अगर पहले भाग गुना इंटू करके देख लीजिए तो नौ छः कितने होंगे, चौपन है ना, और यहाँ पर आ गए पाँच, तो छः तीन अट्ठारह, अट्ठारह पाँच कितने होंगे, अठारह पाँच तेईस होंगे। यहाँ पर दो आ गए, छः छः करना छः, छः दो आठ, आठ सौ चौंतीस मिला, ओके। अब देखिए आठ सौ चौंतीस में अगर आप एक सौ उनचालीस प्लस करते हो तो इसका मतलब क्या होगा कि छः के बाद सात आ जाएगा, यानी कि एक सौ उनचालीस इंटू सेवन अगर करेंगे तो ये इसका सम हमें मिल जाएगा। तो नौ चार तेरह, ओके, यहाँ पर आ गए वन तीन तीन छः एक सात और आठ एक नौ। तो यहाँ पर देखिए एक सौ उनचालीस को अगर हम सात से गुना करते हैं, ये जो मिल रहा है ना वो आपको मिल रहा है एक सौ उनचालीस into seven is equal to नौ सौ तिहत्तर, ओके। तो ये आपको इसका सात से अगर गुना करते तो इतना मिलता है, लेकिन हमारे पास क्या है नौ सौ है, तो हमें नौ सौ से कम संख्या चाहिए तो क्या आएगी आठ सौ चौंतीस आएगी, यानी कि हम छः से इसे क्या करेंगे गुना करेंगे। तो एक सौ उनचालीस को छः से गुना करते हैं तो आपको क्या मिलता है आठ सौ चौंतीस। चलिए नौ सौ में से आठ सौ चौंतीस जाएगी तो कितने रहेंगे, तो साठ और छियासठ, ओके। देखिए इस तरीके से आपको आना चाहिए, लेकिन अगर आपको इस तरीके से भी करना है तो कर देते हैं। दस में से चार जाएंगे तो छः, नौ में से छः जा तीन जाएगी तो छः, और यहाँ पर आ जाएगा आठ, आठ में से आठ जाएगी जीरो, छियासठ आ गया ना ऐसे ही। चलिए अभी आगे कुछ है नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पॉइंट लगा लीजिए, यहाँ पर लगा लीजिए ज़ीरो, ओके, और नीचे उतार दीजिए ज़ीरो। अब देखिए ये तो छः से अगर भाग करते तो इतना मिलता है, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, एक सौ उनचालीस को पाँच और चार दोनों से इंटू कर दीजिए। तो देखिए पाँच से करते हैं तो नौ पंचे पैंतालीस, यहाँ पर चार, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, यहाँ पर वन, पाँच करना पाँच एक छः है ना, छः सौ पंचा छः नाइन फाइव मिला, लेकिन हमें तो छः छः जीरो चाहिए है ना, तो यहाँ पर ये ज़्यादा हो जाता है, तो एक एक सौ उनचालीस को चार से इंटू कर दीजिए, ओके। तो नौ चौक छत्तीस, यहाँ पर तीन चार तीन बारह, बारह तीन पंद्रह, यहाँ पर वन चार एक पाँच, ओके, पाँच सौ छप्पन आ गए। तो चलिए यहाँ पर चार से इंटू करते हैं और लगा लेते हैं पाँच सौ छप्पन, तो हमें यहाँ पर क्या आंसर मिलता है, तो दस में से छः जाएंगे तो चार, और यहाँ पर पाँच में से पाँच जीरो, और छः में से पा-, पाँच में से, छः में से पाँच जाएगा तो एक, यानी कि एक सौ चार बचे। तो देखिए यहाँ पर हम अभी तक यहाँ तक ही करेंगे, छः पॉइंट चार हमें जवाब मिल रहा है, ओके। अगर आप ज़्यादा दो अंक तक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन हम अभी यहाँ पर फ़िलहाल छः पॉइंट चार लिख देते हैं। चलिए ये हमें मिल गया आपको किसका, ठीक है, बहुत थोड़ा सा लंबा है तो, अ, बोर ना होइएगा और खुद से भी ट्राई करें कि मैं, मैं अगर करती हूँ यहाँ पर बताती हूँ तो आप भी खुद से इंटू करना सीख लीजिए। प्रैक्टिस जितनी करोगे ना तो उतना ही डीआई में फ़ायदा ज़रूर होगा आपको, तो प्रैक्टिस करते रहिए दोस्तों, ओके। चलिए ओके, अब आते हैं आगे की ओर। तो 6.4 हमें यहाँ पर मिल गया, ओके। अब देखिए 2017 की बात करते हैं, 2017 में देखिए तो 2017 में ये दो आएगा है ना, तो यहाँ पर इन दोनों का पहले डिफरेंट निकाल दीजिए, कितना निकलता है, आठ में से आठ जाएंगे तो जीरो, ग्यारह, चौदह में से ग्यारह, ग्यारह जाएगा तो कितना, तीन रहेगा ना, तो यहाँ पर कितना मिलता है, तीन पॉइंट ज़ीरो, तीन पॉइंट ज़ीरो बटे कितने आएंगे आपके पिछले ईयर में कितने हैं, तो पिछले ईयर में यानी कि 2016 में है आपके 14.8, तो यहाँ पर लिख दीजिए 14.8 इंटू हंड्रेड, ओके। चलिए पॉइंट पॉइंट को हमने निकाल दिया क्योंकि पीछे देखिए सेम है, है ना, एक एक ही, अ, संख्या है इसीलिए। तो अब किस तरीके से लिखा जाएगा, तीस बटे, अ, एक सौ अड़तालीस, ओके, एक सौ अड़तालीस। अब देखिए यहाँ पर जो तीस रहे ना, तीस को अगर हंड्रेड से इंटू करते तो कितना मिलता है, तो पीछे दो ज-, वन के पीछे जितने अंक, अ, शून्य होंगे वो शून्य यहाँ पर ले-, लगा दिए जाएंगे ना, तो तीस गुना हंड्रेड करेंगे तो कितने मिलेंगे, तीन हज़ार, ओके। तो ये आ गए आपके तीन हज़ार। अब देखिए इनको भी भाग करना है तो तीन हज़ार, ओके, बटे एक सौ अड़तालीस। चलिए करिए, एक सौ अड़तालीस किसके नियर है, तो आप कहेंगे डेढ़ सौ के नियर है ना, तो डेढ़ सौ का अगर पहाड़ा पढ़ते हैं वो तो डेढ़ सौ में से कितना माइनस होता है, एक सौ अड़तालीस, यानी कि दो माइनस होता है, तब जाकर आपको एक सौ अड़तालीस मिलता है ना। तो देखिए डेढ़ सौ का पहाड़ा पढ़िए तो डेढ़ सौ में से एक से गुना करते एक सौ अड़तालीस हमें मिलता है, माइनस दो करते तो डेढ़ सौ दूनी कितना होता है, तो आप कहेंगे मैम तीन सौ होता है ना। तो देखिए यहाँ पर डेढ़ सौ में से दो माइनस करते एक सौ अड़तालीस मिलते हैं, तो तीन सौ में से कितने, तो माइनस चार करेंगे तो आपको ये और क्या एक सौ अड़तालीस का पहाड़ा ऐसे ही मिल जाएगा। एक सौ अड़तालीस दूना जो करेंगे वो आपको यहाँ पर आंसर ऐसे ही मिल जाता है। तीन सौ में से चार माइनस करते हैं कितने मिलते हैं, दो सौ छियानवे।
है ना, यानी कि दो नाइन सिक्स मिलता है। तो हो गया इजी। ओके, चलिए यहाँ पर हमें तीन सौ के करीब लाना है ना, तो अगर हम एक सौ तीन, डेढ़ सौ को तीन से इंटू करते हैं तो कितना मिलता है, डेढ़ सौ तीन कितना होगा, पंद्रह तरी पैंतालीस, यानी चार सौ पचास होगा। तो चार सौ पचास में से हम कितना माइनस करेंगे, दो चार छः, है ना, तो छः माइनस करेंगे तो कितने मिलेंगे आपको, चार सौ चौवालीस, है ना। तो ये आपको किसका मिला, ये आपको मिला एक सौ अड़तालीस इंटू थ्री का। ओके, ये आंसर आपको मिला एक सौ अड़तालीस इंटू थ्री का। देख लीजिए, चेक करना है तो क्या कर लीजिए, आठ तीन चौबीस, यहाँ पर चार, यहाँ पर दो, आठ चार तीन बारह, बारह दो चौदह, चौदह का यहाँ पर चार, यहाँ पर one, three into one three और प्लस वन चार। ओके, हो गया, आ गया आंसर। तो बस इसी तरीके से आपको करना है। चलिए अभी 148 को किससे हम दो से इंटू करते हैं तो हमें कितने मिलते हैं, 300 में से हमें चार माइनस करने पड़ेंगे, यानी कि दो सौ दो नाइन सिक्स मिलते हैं। ओके, चलिए अब कितने माइनस होंगे, चार माइनस होंगे। ऊपर से उतार लो ज़ीरो को। चलिए अभी ज़ीरो को उतारते हैं, फिर भी ये संख्या क्या है, छोटी है, तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर अभी आगे कुछ भी भाग नहीं चलने वाला, तो यहाँ पर ज़ीरो रख दीजिए। ओके, ज़ीरो रखकर हमें क्या करना है, यहाँ पर पॉइंट रखकर ऊपर से ज़ीरो उतार देनी है नीचे की ओर। ओके, चलिए आ गई यहाँ पर। अब देखिए क्या करना है, एक सौ अड़तालीस को अब चार सौ के करीब लाना है, तो चार सौ के करीब देखिए तीन से उसे मल्टीप्लाई करते हैं एक सौ अड़तालीस को तो मिलता है चार सौ चौवालीस, तो ये तो बढ़ जाता है, हमें तो चार सौ चाहिए। तो फिर से किससे करेंगे हम, दो से ही इंटू करेंगे, तो दो से इंटू करते हैं तो कितना मिलता है, दो नाइन सिक्स। ओके, चलिए दस में से छः जाएंगे तो चार, यहाँ पर नौ, नौ में से नौ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पर तीन, तीन में से दो जाएगा तो एक। ओके, एक सौ चार। तो हमें अभी क्या पॉइंट की एक ही दर जब हम करते हैं तो बीस पॉइंट आपको कितना मिलता है, दो। ये मिल गया आपको बीस पॉइंट दो। ओके, दो हज़ार सत्रह का आपको मिल गया, जो प्रतिशत वृद्धि या कमी जो भी हुआ है वो आपको यहाँ पर मिल गया। ओके, चलिए अब बात करते हैं दोस्तों किसकी। चलिए इन सबको मैं हटा लेती हूँ ताकि यहाँ पर सब कुछ खिचड़ी की तरह ना लगे। ओके, आप तब तक 2018 का निकालते रहिए। ओके, चलें।
ओके, चलिए अब किसका निकालना है, 2018 का निकालना है, निकाल लीजिए 2018 का। किस तरीके से निकालेंगे, इन स, इन दोनों का सोलह, सत्रह और अठारह का क्या करेंगे, उनका आप पहले डिफरेंस निकालेंगे, निकाल लीजिए डिफरेंस कितना निकलता है। आठ में से पाँच जाएगी तो तीन रहेगा। ओके, आठ में से पाँच जाएगी कितने, तीन रहेगा। ओके, पॉइंट लगा लीजिए और यहाँ पर ग्यारह में से ग्यारह जाएगा तो ज़ीरो रहेगा। ओके, तो ये ज़ीरो पॉइंट थ्री इसका डिफरेंस निकल गया। अब देखिए पिछला ईयर कौन सा है, दो हज़ार अट्ठारह है, तो दो हज़ार अट्ठारह का पिछला ईयर दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सत्रह में कितने हैं, ग्यारह पॉइंट आठ लगा लीजिए, ग्यारह पॉइंट आठ इंटू हंड्रेड कर दीजिए। ओके, अब देखिए क्या है, मैंने क्या बोला, पॉइंट पॉइंट हटा लो, पॉइंट पॉइंट हटा लिया। ओके, अब देखिए जी जीरो थ्री रह गया है ना, यहाँ पर क्या रह गया, जीरो थ्री को हम थ्री लिख सकते हैं, बिल्कुल भी लिख सकते हैं ना, और नीचे की ओर एक सौ अट्ठारह। चलिए अभी तीन को हंड्रेड से इंटू करते तो कितना मिलता है, मल्टीप्लाई करने से मिलेगा तीन सौ। ओके, तो चलिए तीन सौ बटे एक सौ अट्ठारह, तीन सौ बटे कितना करना है, एक सौ अठारह करना है। चलिए अब देखिए तीन सौ इंटू एक सौ अठारह, तो एक सौ अट्ठारह को आप दो से डिवाइड मल्टीप्लाई करें, आठ दूनी सोलह, यहाँ पर वन दो एक दो, दो एक तीन और दो इकन्ना दो। ओके, ये मिल गया। अब देखिए एक सौ अट्ठारह को तीन से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो आठ तीन चौबीस, यहाँ पर दो तीन दो पाँच और तीन इकन्ना तीन, तीन सौ चौवन मिलता है। ओके, तो यहाँ पर तीन सौ से ये ज़्यादा हो जाता है, तो यहाँ पर हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए एक सौ अट्ठारह into two is equal to कितना मिलता है, टू थ्री सिक्स। ओके, चलिए अब तीन सौ में से दो सौ छत्तीस माइनस करते कितने मिलेंगे, दस में से छः जाएंगे चार, नौ में से छः तीन जाएंगे छः और यहाँ पर दो, दो में से दो जीरो। ओके, सिक्सटी फोर। अब देखिए आगे कुछ है, बिल्कुल भी नहीं है ना। अब यहाँ पर कुछ भी नहीं है, यहाँ पर हमें सिक्सटी फोर मिला है, लगा लीजिए पॉइंट और ऊपर की ओर से जीरो रख के नीचे की ओर क्या करना है, जीरो रख देना है। ओके, चलिए एक सौ अठारह को अब किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें छः सौ चालीस के आसपास चाहिए ना, तो तीन, तीन का अगर तीन से मिल, एक सौ अठारह का तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना मिलता है, तीन सौ चौवन मिलता है। तो अब देखिए पाँच से इंटू करके देखिए आठ पंचे चालीस, यहाँ पर चार, पाँच इकना पाँच, पाँच चार नौ और पाँच इकना पाँच, पाँच सौ नब्बे मिल गए। अब देखिए इसे छः से अगर इंटू करते हैं तो ज़्यादा हो जाएगा। देखिए आठ छः कितने होंगे, अगर इस तरीके से नहीं करना तो यहाँ पर एक सौ अठारह लगा लीजिए इंटू सिक्स के आधार पर। ओके, यहाँ पर पाँच किया ना, यहाँ पर छः करेंगे तो एक सौ अठारह उसमें प्लस होंगे। तो देखिए आठ नौ एक दस की शून्य, यहाँ पर वन, पाँच एक छः, छः एक सात, सात सौ आठ हो जाते हैं, तो छः सौ चालीस से ज़्यादा हो जाता है। तो आपको क्या पाँच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ पर दो पॉइंट पाँच आपका अभी आंसर मिल रहा है। क्या आता है, पाँच सौ नब्बे। ओके, पाँच सौ नब्बे, छः सौ चालीस में से पाँच सौ नब्बे जाएंगे तो कितने रहेंगे, पचास रहेंगे, है ना। अब देखिए क्या मिला, दो पॉइंट पाँच लगा लीजिए इसे दो पॉइंट पाँच।
चलिए अब आगे देखते हैं किसकी बारी आती है। अब आगे आगे ये ना इसे हटाने में ही टाइम ऐसे ही चला जाता है दोस्तों। आप करते रहिए, 2019 का करिए, चलिए फटाफट से। ओके, अपनी नोटबुक लेकर ही बैठना, डीआई जब सॉल्व करने बैठते ना तब इस तरीके से नोटबुक लेकर ही बैठना। चलिए डीआई वैसे खुद करने बैठोगे ना तो इतना टाइम नहीं लगेगा, ये तो आपको समझाना होता है इसलिए इतना टाइम लगता है। ओके चलिए 2019 का करते हैं। 2019 कहाँ पर, यहाँ पर 18 19 इनका डिफरेंस निकाल लीजिए कितना मिलता है, सत्रह पॉइंट आठ माइनस कितना करेंगे, बड़े में से छोटी संख्या हमें क्या करनी होगी, माइनस कर देना और कुछ भी नहीं करना। आठ में से पाँच जाएगा तीन रहेगा, सत्रह में से ग्यारह जाएगा तो छः रहेगा, यानी कि छः पॉइंट थ्री आपको मिल गया। छः पॉइंट थ्री बटे एक आ, कितने हैं उसकी दो हज़ार उन्नीस का है ना, तो दो हज़ार अट्ठारह में कितना दिया है ग्यारह पॉइंट पाँच, तो लगा लीजिए ग्यारह पॉइंट पाँच इंटू हंड्रेड। ओके चलिए अब देखिए छः पॉइंट तीन है तो पॉइंट से पॉइंट कट गया, तो अब कितने रहे तिरसठ और बटे कितने एक सौ पंद्रह। अब देखिए हंड्रेड से अगर इसे मल्टीप्लाई करते तो क्या होगा, तिरसठ सौ हो जाएगा। ओके अब चलिए इसका भाग कर दीजिए, तिरसठ सौ बटे कितना करना है, एक सौ पंद्रह करना है। चलिए एक सौ पंद्रह से इसे डिवाइड कर दीजिए, क्या है तिरसठ सौ, यानी कि हमें छः सौ तीस के आसपास लाना है ना। एक सौ पंद्रह को अगर हम पाँच से इंटू करते हैं तो पाँच पाँच पच्चीस, यहाँ पर दो पाँच तीन का पाँच पाँच दो सात और पाँच करना पाँच, पाँच सौ पचहत्तर मिला। अब देखिए एक सौ पंद्रह को हम सिक्स से आ, क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं तो छः पंचे तीस, यहाँ पर आ गए तीन, छः तीन आठ और छः करना छः, छः सौ अस्सी। तो देखिए यहाँ पर छः सौ अस्सी है, वो छः सौ तीस से क्या है, वो ज़्यादा है। ओके तो ये क्या है, उससे ज़्यादा हो गए ना, यहाँ पर सॉरी छः तीन नौ हो गए। ओके चलिए यहाँ पर नौ हो गए। ओके तो छः सौ तीस से ये तो ज़्यादा हो जा रही है ना, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पाँच से ही मल्टीप्लाई करेंगे, तो इसे पाँच से मल्टीप्लाई करते कितने, पाँच सौ पचहत्तर। अब देखिए छः सौ तीस में से पाँच सौ पचहत्तर का निकालते हैं तो कितने निकलते हैं, तो दस में से पाँच जाएंगे पाँच, और यहाँ पर दो आ जाएगी दो, यानी कि बारह, बारह में से सात जाएंगे तो पाँच, और यहाँ पर पाँच, पाँच में से पाँच जाएगा तो ज़ीरो, ऊपर से उतार लो ज़ीरो को, ओके ज़ीरो को उतार लिया, पाँच सौ पचास आए। अब देखिए पाँच से इंटू करते थे तो कितना मिलता था, पाँच सौ पचहत्तर मिलता था, पाँच सौ पचास से ज़्यादा है तो लगा लीजिए चार से कर लीजिए, तो पाँच सौ एक सौ पंद्रह इंटू चार, ओके पाँच चौक बीस, यहाँ पर दो, चार दो छः और चार एक करना चार, ओके चार सौ साठ। तो चलिए इसे हम क्या करते हैं, इसे हम करते हैं चार से इंटू, यानी कि एक सौ पंद्रह इंटू चार करेंगे तो हमें मिलेगा कितना, चार सौ साठ मिलेगा। ओके, चार सौ साठ। चलिए जीरो में से जीरो गया, जीरो। अब देखिए पाँच में से छः तो जाने वाला नहीं है, यहाँ पर पचपन में से छः छेतालीस निकाल लीजिए, कितना रहता है, नौ। ओके, इजीली इसी तरीके से निकालना है। चलिए तो कितना मिला आपको, नब्बे मिला है ना। तो ये आपका नब्बे अभी आगे एक पॉइंट के आगे हमें, हमने सब में क्या किया है, वो एक पॉइंट के बाद एक अंक लिया है ना, तो पॉइंट के बाद हम एक तक चले जाएंगे। पॉइंट लगा लो, ऊपर से जीरो लिख कर नीचे उतार लो। अब नब्बे मिले, नौ सॉरी नौ सौ मिले, तो एक सौ पंद्रह को हमें किससे इंटू करना है, यहाँ पर छः से इंटू करते हैं तो छः सौ नब्बे मिलते हैं ना, तो सात से कर लीजिए, सात पंजे पैंतीस, यहाँ पर तीन, सात तीन ग्यारह दस, दस और यहाँ पर एक, सात एक करना सात, सात एक आठ, आठ सौ पाँच हो गए। अब देखिए आठ सौ पाँच में हम एक सौ पंद्रह यानी कि एक सौ पंद्रह ऐड करते हैं तो पाँच में दस, यहाँ पर वन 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 टू, आठ एक नौ, तो नौ सौ बीस हमें कब मिलेगा, जब एक सौ पंद्रह इंटू आठ करेंगे तो। ओके, तो ये नौ सौ बीस मिलेगा। लेकिन हमारे पास नौ सौ है तो यहाँ पर ये ज़्यादा हो जाता है ना, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सात से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो एक सौ पंद्रह इंटू सात आठ सौ पाँच। ओके, कितने मिले, नाइन फाइव। चलिए अब आ गया पॉइंट के बाद हमारा यहाँ पर आंसर कितना आया, फिफ्टी फोर पॉइंट सेवन। चलिए अब आपको क्या करना है, अब आपको इन सब को हटाकर ये हमने क्या कर दिया, प्रतिशत वृद्धि या कमी जो भी निकलता था वो निकाल लिया। ओके, यहाँ पर आपको पूछा नहीं गया है कि वृद्धि हुई है या कमी हुई। ओके, तो यहाँ पर वृद्धि कमी कुछ नहीं पूछा गया, इसीलिए हमने यहाँ पर बताया नहीं कि यहाँ पर दो साल में एक दूसरे के कंपेयर में किसकी वृद्धि हुई किसकी कमी हुई। ओके, जो भी हुआ वो हमने यहाँ पर बताया कि वृद्धि हुई तो अभी इतनी हुई, कमी हुई तो इतनी हुई। ओके, ये हमने यहाँ पर ऐसे डायरेक्टली बता दिया। चलिए अब हमने क्या किया दोस्तों, अब हमने यहाँ पर देखिए ये ऐसे दो क्वेश्चन यहाँ पर रखे हुए हैं इतने लेंदी। तो यहाँ पर देखिए हमने क्या किया, प्रतिशत वृद्धि वाला तो केस खत्म कर दिया, अब औसत एवरेज निकालना है। तो एवरेज, एवरेज कैसे निकालेंगे, तो इन सबको ये जो है ना ये सब का पद है उनका योग कर लीजिए, यहाँ से ही कर लेते हैं। पॉइंट पॉइंट यहाँ पर रख दीजिए, चार दो छः छः पाँच ग्यारह, ग्यारह सात कितने होंगे, ग्यारह सात आपके होंगे अट्ठारह। ओके, यहाँ पर आ गए यहाँ अट्ठारह आठ और यहाँ पर वन, छः एक सात, सात जीरो, सात दो नौ, नौ चार तेरह। ओके, यहाँ पर आ गए वन वन और यहाँ पर पाँच यानी कि तिरसठ है ना, सिक्सटी थ्री पॉइंट नहीं, रुकिए रुकिए रुकिए, चार दो छः, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह, ओके, यहाँ पर ग्यारह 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 सात अट्ठारह, यहाँ पर आठ और यहाँ पर वन आ गया, तो छः एक सात सात, नहीं नहीं नहीं, यहाँ पर एक अट्ठारह, छः एक सात, सात दो नौ, नौ पाँच तेरह, तेरह का यहाँ पर थ्री और यहाँ पर आ गया वन, वन यहाँ पर दो है, वन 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 प्लस दो थ्री, थ्री पाँच कितने होंगे आठ, यानी कि एटी थ्री पॉइंट फोर आपको मिले। कितने मिले? Eighty three point four. Okay, चलिए आपका योग निकल गया एटी थ्री पॉइंट फोर। चलिए कहाँ गया? ओके, एटी थ्री पॉइंट एट बटे कितने करेंगे, संख्या कितनी है एक दो तीन चार, तो बटे चार। ओके, यहाँ पर देखिए ये पॉइंट हटाना हो तो क्या लिख सकते लगते लिख सकते हैं आठ सौ अड़तीस बटे चार इंटू दस। दस कहाँ से आए, ये पॉइंट हटाया इसलिए नीचे की ओर दस आ गया। ओके, तो देखिए अब क्या करना है, अब जितना कटता है काट लीजिए, अगर नहीं कटता है तो फिर हमें भाग करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए दो से अभी क्या होगा, इसे भाग हो जाएगा शायद। ओके, तो चार चार एक चार दूनी आठ, आठ और यहाँ पर दो से करते हैं तो देखिए दो दूनी चार, ओके दो दूनी चार। अब देखिए दो से भाग करो, चार दूनी आठ, दो एक करना दो, यहाँ पर एक रहेगा अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह। ओके, ये हमने क्या किया, दो से मल्टीप्लाई, दो से भाग किया, तो यहाँ पर दो दो कट गए। ओके, तो रहे कितने, चार सौ उन्नीस बटे दो इंटू दस, यानी कि चार सौ उन्नीस बटे कितने बीस। तो कर लीजिए चार सौ उन्नीस बटे बीस कर लीजिए, चार सौ उन्नीस बटे बीस, बीस दूनी चालीस, यहाँ पर इकतालीस में से चालीस जाएगा तो कितने, एक ऊपर से उतार लो नाइन। ओके, चलिए अब देखिए कितना होता है, बीस ज़्यादा हो गया, पॉइंट लगा लो, यहाँ पर जीरो लगाकर आगे भाग नहीं चल रहा है तो जीरो लगाकर क्या रखना है, पॉइंट कर दो, यहाँ पर जीरो रखकर यहाँ पर जीरो रख दो। ओके, चलिए अब देखिए कितना होता है, तो बीस पंजे सौ, बीस, बीस, बीस नब्बे कितने होंगे, नौ दूनी अट्ठारह, हाँ बीस नब्बे एक सौ अस्सी हो गए, बीस नब्बे एक सौ अस्सी हो गए, तो यहाँ पर आ गया दस, यानी कि आपको क्या मिलता है बीस पॉइंट नौ, बीस पॉइंट कितने मिलते हैं नौ, यानी कि बीस पॉइंट नौ का मतलब क्या होता है कि इक्कीस Percentage कहा जाता है उसके, इक्कीस से बहुत करीब है ना, तो यहाँ पर यही बात बताई गई थी, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आएगा, इक्कीस प्रतिशत आएगा। तो दोस्तों इस तरीके के भी क्वेश्चन आ सकते हैं। देखिए बीस पॉइंट नब्बे अभी आगे हम करते हैं तो देखिए क्या होता है, ज़ीरो उतार लेते हैं, बीस पंचे हंड्रेड हो जाते हैं ना, तो यहाँ पर ज़ीरो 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 यानी कि बीस पॉइंट नाइन्टी फाइव आया है, बीस पॉइंट नाइन्टी फाइव। तो इसका मतलब क्या होता है, इक्कीस प्रतिशत मान सकते हैं। बीस पॉइंट पचास भी अगर होता है ना तो हमारे आपने देखा होगा कि आपके मार्कशीट में भी बीस पॉइंट अगर पचास या पचास से ज़्यादा हो जाता है ना तो एक Percentage Percentage माना जाता है ना। तो इसी तरीके से बीस पॉइंट नाइन्टी फाइव है, इसीलिए आपका यहाँ पर आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी वन परसेंट। अगर आप यहाँ पर दो पॉइंट के बाद दो अंक तक करते तो ये ट्वेंटी वन परसेंट के ऊपर थोड़ा सा चला जाता, तो अभी आपका आंसर क्या आता है, ट्वेंटी वन परसेंट ही आता। ओके, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या है, D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ, क्या है, यदि पी और क्यू, पी और क्यू क्रमशः वर्ष 2019 और 2017 में, यानी कि 2019 का जो वर्ष है और 2017 का, 2019 को क्या बताया जा रहा है, पी माना जा रहा है। कहाँ पर है, यहाँ पर, ये पी हो गया। 2017, 2017 कहाँ पर है, तो यहाँ पर है, तो उसे क्यू माना जाता है। ओके, तो पी और क्यू क्रमशः वर्ष 2019-70 में सभी देशों के तेल आयात के औसत हैं। सभी देशों के, सभी देश यानी कि Saudi Arab, Iran, Iraq, Nigeria, Kuwait और वेनेजुएला। ओके, ये सभी देश, क्यू में भी पी में भी इसी तरीके से होगा, Saudi Arab, Iran, Iraq, Nigeria, Kuwait और वेनेजुएला। ओके, इस तरीके की आपको लाइन बनेगी। किस तरीके से, इस तरीके की। देखिए सभी देशों की बात की गई। ओके, तो देखिए उनका जो देशों का जो तेल आयात है, सभी देशों का तेल का जो आयात है वो यहाँ पर आपको मिलेगा, है ना, उसकी औसत है। तो ये जो औसत है, इनके जो औसत है इसकी एवरेज और इसकी एवरेज 2017 और 2019 की एवरेज। ओके, उनके एवरेज है तो P माइनस क्यू लगभग किसके बराबर होगा। अब देखिए इनकी एवरेज निकालो, उसके बाद क्या करना है, P माइनस क्यू करना है और लगभग कित, कितने बराबर होगा। तो लगभग अगर आ, आता है तो आपको यही मानकर चलना होगा कि यहाँ पर क्या होगा कि आपका लगभग यानी कि परफेक्ट आंसर नहीं आ सकता, उसके नज़दीक आपका आंसर आ जाएगा। ओके, चलिए पहले एवरेज निकालते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। चलिए सबसे पहले हम 2017 को बताया गया क्यू, 2019 को बताया गया पी, तो इनका एवरेज निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन सब का पहले योग करना पड़ेगा। एवरेज निकालने के लिए हमने क्या बताया, योग कर लो। चलिए योग कर लो तो क्या होता है, दो दो चार चार दो छः छः आठ चौदह चौदह तीन कितने हुए, चौदह तीन आपके सत्रह, यहाँ पर सात, यहाँ पर वन आ गए, सात एक आठ आठ एक नौ नौ पाँच चौदह चौदह तीन सत्रह सत्रह एक अट्ठारह अट्ठारह सात कितने होंगे? सही, अट्ठारह सात पच्चीस, यानी कि पाँच। और यहाँ पर आ गए दो दो दूनी दो दो चार चार दो छः छः एक सात सात एक आठ आठ एक नौ, okay, ninety five point seven, okay. थोड़ा सा गड़बड़ हुआ था सम करने में, कोई बात नहीं, चलिए। अब देखिए दो हज़ार उन्नीस में क्या होता है, छः पाँच ग्यारह ग्यारह छः सत्रह सत्रह दो उन्नीस उन्नीस आठ सत्ताईस और सत्ताईस छः आपके होंगे सत्ताईस छः तैंतीस, ओके। यहाँ पर थ्री आ गई, यहाँ पर छः आठ छः छः चौदह चौदह दो सोलह सोलह छः बाईस बाईस पाँच सत्ताईस सत्ताईस छः तैंतीस तीन, यहाँ पर तीन तीन दो पाँच पाँच सात बारह बारह पाँच सात बारह बारह चार सोलह सोलह चार बीस बीस सात सत्ताईस सत्ताईस नौ होंगे आपके सैंतीस, ओके। चलिए यहाँ पर दोस्तों आएगा आपका एक सौ सोलह पॉइंट थ्री, ओके। देखिए इनका सम किया हमने 2017 का और 2019 का सम किया, तो यहाँ पर आपको आंसर कितना मिला, एक एक सौ सोलह पॉइंट थ्री मिला और यहाँ पर क्यू का मिला आपको नाइन्टी फाइव पॉइंट सेवन। चलिए अब एवरेज निकालते हैं दोस्तों, थोड़ी सी गलतियाँ हो जाती है सबसे, है ना, हमसे भी होती है आपसे भी होती है, कोई बात नहीं, कभी-कभी हो जाता है। चलिए नाइन्टी फाइव पॉइंट सेवन आपको योग मिला, संख्या कितनी है गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः, सेम रहेगी दोनों में, ओके, छः दोनों में सेम छः रहेगी। ये छः आ गए आपके, ये किसके आए दोस्तों, ये आए आपके क्यू के, ओके। और यहाँ पर देखते हैं पी की एवरेज निकालते हैं, तो पी के कितने हैं आपके, तो एक सौ सोलह पॉइंट थ्री बटे कितने छः इन, ओके। तो ये आपको क्या करना है, आपको एवरेज निकालना है ना, तो अब चलिए एवरेज निकाल लो इन लोगों का। तो 900 यहाँ पर देखिए क्या निकलता है दोस्तों, यहाँ पर पॉइंट को हटा लेते हैं, अगर नहीं भी हटाना तो कोई बात नहीं, आपको ये याद रखना है कि जितने अंक के बाद पॉइंट है उतने अंक के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, पॉइंट रखना पड़ेगा जब भी आप डिवाइड करते हो तब। तो देखिए नाइन्टी फाइव पॉइंट सेवन है, उसको आपको किससे छः से भाग करना है, तो छः करना छः, यहाँ पर तीन, यहाँ पर उतार लो पाँच, ओके। तो देखिए कितने होंगे, छः पंजे तीस होंगे, तो देखिए पैंतीस में से तीस जाएंगे तो कितने रहेंगे, पाँच रहेंगे ना। अब देखिए यहाँ पर पॉइंट आ गए ना, तो पॉइंट यहाँ पर रख दीजिए, ओके। तो चलिए अब देखिए ऊपर से उतार लो सात को, तो कितने होंगे, नौ छः चौपन होंगे ना, छः नब्बे चौपन, तो यहाँ पर तीन आ गया, ओके। अब देखिए यहाँ पर ज़ीरो लगा लीजिए, यहाँ पर पॉइंट है इसीलिए यहाँ पर ज़ीरो लगाकर नीचे उतार लीजिए, छः पंजे तीस हो गए।
तो यहाँ पर आपको आंसर एवरेज कितनी मिली इसकी? इसकी मिली पंद्रह पॉइंट नाइन्टी फाइव, ओके, पंद्रह पॉइंट नाइन्टी फाइव। ये आपको किसकी मिली? ये आपको क्यू की एवरेज मिली। किसकी मिली? क्यू की। चलिए अब पी की निकालते हैं। पी की क्या है? एक सौ सोलह पॉइंट थ्री। कभी कभी ना गाड़ी इस तरीके से उतर जाती है पटरी पर से, तो फिर से चढ़ानी पड़ती है। चलिए कोई बात नहीं। छः से कीजिए, चलिए डिवाइड कीजिए एक सौ सोलह को, तो छः करना छः, छः दूनी बारह हो जाएगा, तो छः करना छः, ग्यारह में से छः जाएगी तो पाँच, ऊपर से उतार लो छः, छः नब्बे चौपन, ओके। यहाँ पर क्या आएगा? छप्पन में से चौपन दो, यहाँ पर पॉइंट आ गया ना, तो पॉइंट लगा लीजिए और ऊपर से उतार लीजिए तीन, तो छः, छः दूनी अट्ठारह, छः तीन, सॉरी छः तीन अट्ठारह, छः चौक चौबीस हो जाएगी, तो छः तीन अट्ठारह, ओके। अब देखिए तीस में से अट्ठारह जाएगा तो पाँच रहेगा, है ना। अब देखिए क्या करना है, ऊपर से अभी दो अंक तक लीजिए, ले लीजिए, यहाँ पर दो अंक लिए है ना पॉइंट के बाद, तो यहाँ पर भी ले लीजिए, तो यहाँ पर ज़ीरो उतार लीजिए और कितने होंगे, छः अट्ठा अड़तालीस होंगे, ओके। यहाँ पर दो बचे। अब कितना मिला आपको, उन उन्नीस point three eight, one nine point three eight. अब देखिए अब क्या करना है, एवरेज तो हमने दोनों का निकाल लिया, अब निकालना है पी माइनस क्यू, तो निकाल लीजिए P minus Q. P minus Q is equal to कितने होंगे, तो P का क्या है one nine point three eight minus Q का क्या है one five point nine five, okay. चलिए अब देखिए क्या निकलता है, आठ में से पाँच जाएगी तो तीन रहेगा, तीन में से नौ नहीं जाएंगे, इसलिए क्या करेंगे तेरह में से नौ निकालो, कितने रहेंगे, चार रहेंगे। अब देखिए यहाँ पर पॉइंट आ गया तो लगा लो पॉइंट, दोनों में सेम है, है ना। फिर यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आठ आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने दशक लिया है तो यहाँ पर आठ आ जाएगा, तो आठ में से पाँच जाएगा तो तीन रहेगा, ओके। और यहाँ पर एक में से एक जाएगा तो ज़ीरो, यानी कि आपको P माइनस क्यू कितना मिल रहा है, तीन पॉइंट तैंतालीस मिल रहा है ना। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आएगा, A is the correct answer. चलिए मिल गया आपको आंसर, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये आपका आखिरी क्वेश्चन है, थोड़ा सा लंबा है तो कहीं जाइएगा नहीं और ख़ुद से करने की ट्राई कीजिए, क्योंकि हमने आगे इसका इसी तरीके का एक क्वेश्चन किया हुआ है ना, बहुत लेंदी था वो। चलिए निम्नलिखित में से किस वर्ष के दौरान पिछले वर्ष की तुलना में नाइजीरिया से तेल आयात में प्रतिशत वृद्धि कमी सर्वाधिक रही? चलिए नाइजीरिया को ढूंढिए, यहाँ पर है, और पिछले ईयर की जो नाइजीरिया में सभी ईयर में जो भी आयात किया गया है, तेल आयात, उसे हर हर साल में क्या है, पिछले साल की तुलना में यहाँ पर वृद्धि हुई या कमी, वो हमें प्रतिशत में निकालनी है। ओके, चलिए, तो सर्वाधिक यानी कि सबसे वृद्धि या कमी किसमें रही वो आपको यहाँ पर बतानी है। तो चलिए, ये रहा आपका नाइजीरिया। ओके, ये पिछले वर्ष, ये इसका पिछला वर्ष, ये इसका पिछला वर्ष और ये इसका पिछला वर्ष। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हमें क्या करना पड़ेगा, डिफरेंस निकालना पड़ेगा दो दोनों का। अभी सबसे पहले हम 2016 का निकालते हैं। 2016 इज इक्वल टू यहाँ पर क्या करेंगे, इन दोनों का निकाल लीजिए। क्या करना है आपको, डिफरेंस निकालना है ना। तो क्या देखिए, छः में से पाँच जाएंगे तो एक रहेगा, फिर पॉइंट के बाद पॉइंट लगा लीजिए। ग्यारह में से दस जाएगा तो एक रहेगा, एक पॉइंट एक बटे कितना होगा, पिछला ईयर कौन सा है, 2015 है, 2016 की बात हो रही है ना, तो 2015 है, तो 2015 में कितने आंकड़े हैं, ग्यारह पॉइंट सिक्स, ग्यारह पॉइंट सिक्स इंटू क्या करना पड़ेगा, हंड्रेड, क्योंकि हमें प्रतिशत वृद्धि निकालनी है तो हंड्रेड करेंगे। ओके, ये हो गया फॉर्मूला। यहाँ पर पॉइंट से पॉइंट काट लो, कितना मिलता है, ग्यारह बटे एक सौ सोलह इंटू, देखिए यहाँ पर हंड्रेड है तो इसे ग्यारह को हंड्रेड से इंटू करते तो कितना मिलेगा, ग्यारह सौ। ओके, चलिए अभी ग्यारह सौ को यहाँ पर हम कर देते हैं, ग्यारह सौ को एक सौ सोलह से क्या करना है, भाग करना है। तो चलिए देखिए, तीन अंक से तो ये हो नहीं पाएगा, तो चार अंक की ओर जाना पड़ेगा। तो एक सौ सोलह को हम किससे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो आप कहेंगे कि नौ से कर दीजिए मैम, नौ से या आठ से, आठ से करते हैं। चलिए छः अट्ठे अड़तालीस, यहाँ पर चार आ गया, आठ एक आठ इकन्ना आठ, आठ चार बारह का यहाँ पर दो, यहाँ पर वन, आठ इकन्ना आठ और एक नौ। ओके, नौ सौ अट्ठासी, अट्ठाईस मिला। अब देखिए प्लस एक सौ सोलह कर लीजिए, अगर प्लस एक सौ सोलह करते हैं तो इसका मतलब क्या होगा, ये नौ से इंटू हो जाएगा एक सौ सोलह का। ओके, तो चलिए कितना मिलता है, आठ छः कितना होगा, चौदह, यहाँ पर वन, दो एक तीन, तीन एक चार और नौ एक दस, एक हज़ार चौवालीस मिलता है। ओके, तो यहाँ पर क्या नौ से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो एक हज़ार चौवालीस मिलता है। अब दस से, दस से करना है तो क्या करना होगा, उसमें फिर से एक सौ सोलह जोड़ दीजिए, तो छः चार दस, यहाँ पर एक आ गए, पाँच एक छः, ओके, यहाँ पर जीरो वन वन, ओके, और यहाँ पर वन, ग्यारह सौ साठ बन जाता है। कब बन जाता है, अगर हम इसे किससे मल्टीप्लाई करते हैं, ये आठ से हमने किया था ना, यहाँ पर नौ से किया, तो यहाँ पर हमने दस से मल्टीप्लाई करते तो ग्यारह सौ साठ मिल जाता है। ओके, तो ये ज़्यादा हो जाता है ग्यारह सौ से, तो हमें नौ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो चलिए नौ से करते हैं तो कितना मिलता है, एक हज़ार चौवालीस, एक हज़ार चौवालीस लगा लीजिए। यहाँ पर दस में से चार जाएंगे तो छः रहेंगे, यहाँ पर नौ में से कितने जाएंगे, चार जाएंगे, पाँच, और यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो में से ज़ीरो, एक में से एक ज़ीरो ज़ीरो। ओके, अब देखिए फिफ्टी सिक्स आया आपका, है ना। तो अब देखिए पॉइंट लगा लीजिए, ऊपर ज़ीरो नीचे ज़ीरो लगा लीजिए। अब देखिए पाँच सौ साठ आ रहा है, तो पाँच सौ साठ किसके करीब होगा, एक सौ सोलह को आप ना पाँच से अगर इंटू करते तो कितना मिलता है, छः पंजे तीस, यहाँ पर तीन, पाँच इकना पाँच, पाँच तीन आठ और पाँच इकना पाँच सौ अस्सी मिल जाता है। तो एक सौ एक सौ सोलह को आपको क्या करना पड़ेगा, चार से मल्टीप्लाई करना, छः चौक चौबीस, यहाँ पर दो चार चार दो छः और चार इकना चार, चार सौ चौंसठ आए। तो चलिए नौ पॉइंट यहाँ पर चार और यहाँ पर छः, चार सौ चौंसठ, दस में से चार जाएगा छः और यहाँ पर पाँच, पाँच में से छः नहीं जाएगा, पंद्रह में से छः जाएगा नौ और यहाँ पर चार में से चार जाएगा तो जीरो। यहाँ पर कितना आ रहा है आपका, तो नौ पॉइंट चार आ रहा है, देखिए नौ पॉइंट चार। ओके चलिए अब देखते हैं दो हज़ार सत्रह की बात करते हैं। 2017 में क्या है दोस्तों, 2017 में इन दोनों का डिफरेंट निकालो, पाँच में से दो जाएगा तो तीन रहेगा, पॉइंट लगा लो, दस तेरह सॉरी यहाँ पर दो में से पाँच जाएगा। ओके, बड़ी में से छोटी संख्या माइनस करनी है, तेरह पॉइंट दो माइनस कितने होंगे, दस पॉइंट पाँच, तो यहाँ पर बारह में से पाँच जाएंगे सात, यहाँ पर पॉइंट, यहाँ पर दो, दो में से जीरो जाएगा दो, यानी कि क्या मिलता है, दो पॉइंट आपको मिलता है सेवन, दो पॉइंट सेवन। ओके, बटे कितने, पिछला ईयर में कितना था, दस पॉइंट पाँच था, है ना, सत्रह की पिछला ईयर यानी कि दो हज़ार सोलह, तो दो हज़ार सोलह में कितना है, दस पॉइंट पाँच, दस पॉइंट पाँच, ओके इंटू हंड्रेड। चलिए तो दो पॉइंट सात यानी कि सत्ताईस लिख सकते हैं, बिल्कुल भी लिख सकते हैं, नीचे एक सौ पाँच लिख सकते हैं ना, पॉइंट पॉइंट कट जाएगा। अब देखिए सत्ताईस को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते तो कितने आएंगे, सत्ताईस सौ आ जाएंगे ना। अब देखिए चलिए सत्ताईस सत्ताईस सौ को किसको कर, किससे करना है, एक सौ पाँच से डिवाइडेड कर दीजिए। तो एक सौ पाँच को हम अगर एक सौ पाँच इंटू टू करते हैं तो कितना मिलता है, पाँच दूनी दस, यहाँ पर वन थ्री और टू, दो सौ तीस आ जाता है। अब देखिए इसमें एक सौ पाँच को ऐड करेंगे तो कितने मिलेंगे, तीन सौ पैंतीस मिलेंगे ना, तीन और तीन, तो ये किसका किसका हो गया, तीन से मल्टीप्लाई हुआ एक सौ पाँच का। ओके, ये आपको यहाँ पर याद रख लीजिए, आगे काम आ जाएगा। चलिए एक सौ पाँच को हम दो से इंटू करते हैं कितना मिलता है, दो सौ तीस। तो चलिए एक सौ पाँच इंटू टू यानी कि यहाँ पर इज इक्वल टू दो सौ तीस। चलिए दो सौ सत्तर में से दो सौ तीस जाएंगे, चालीस रहेंगे, ऊपर से उतार लो जीरो को, और यहाँ पर आप ना क्या करेंगे, तीन सौ पैंतीस आ गए। अब देखिए तीन सौ पैंतीस में एक सौ पाँच ऐड करते हैं तो हमें चार एक सौ पाँच इंटू चार मिल जाता है ना, तो पाँच पाँच दस, यहाँ पर वन तीन एक चार और तीन एक चार, तो चार सौ चालीस से ज़्यादा हो जाता है, तो हमें ये वाला यूज़ करना होगा। तो चलिए एक सौ पाँच इंटू कितना करेंगे, तीन। ओके, चलिए यहाँ पर आ गए आपके आ, क्या आ गए तीन सौ पैंतीस। चलिए अब देखिए दस में आ, कितने दस में से पाँच जाएंगे तो पाँच रहेंगे, यहाँ पर नौ में से तीन जाएंगे तो छः रहेंगे और यहाँ पर तीन में से तीन जीरो। तो यहाँ पर क्या आता है आपका आंसर तेईस। अभी आगे हम पॉइंट के बाद चले जाएंगे ताकि हमें अच्छे से समझ में आ जाए। चलिए पॉइंट के बाद अगर जाते हैं तो यहाँ पर ज़ीरो से ज़ीरो उतार लीजिए। अब देखिए यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई करते हैं तो चार सौ चालीस आता है, तो अगर पाँच से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, पर एक सौ पाँच को जोड़ दीजिए, पाँच और यहाँ पर चार और यहाँ पर पाँच, यानी पाँच सौ पैंतालीस। अब पाँच सौ पैंतालीस में भी एक सौ पाँच कर लेते हैं तो आपको क्या मिलता है, छः से मल्टीप्लाई मिलता है, पाँच पाँच दस, यहाँ पर वन पाँच और छः सौ पचास आ गया है ना। तो यहाँ पर क्या आता है, छः से अगर एक सौ पाँच को छः से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर मिलेगा छः सौ पचास। चलिए एक सौ पाँच इंटू छः इज इक्वल टू छः सौ पचास, यानी कि ज़ीरो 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 आ गया आपका। ओके, तो ये आपका आंसर क्या बना, तेईस पॉइंट सिक्स, तेईस पॉइंट सिक्स। ओके चलिए उसके बाद देख लेते हैं, ये बहुत सारा। ओके चलें अब बात करते हैं 2018 की। 2018 की बात करते हैं, 2018 में क्या होगा, तो 2018 में यहाँ पर थोड़ा सा हटा लेती हूँ। चलें 2018 की बात की गई ना, तो इन दोनों का हमें डिफरेंट निकालना होगा। तो देखिए निकाल, सॉरी यहाँ पर नाइजीरिया में इन दोनों का डिफरेंस निकालना होगा। तो पंद्रह पॉइंट नौ माइनस तेरह पॉइंट दो, ओके चलिए नौ में से दो जाएंगे तो सात रहेंगे, यहाँ पर पंद्रह में से तेरह जाएंगे तो कितने रहेंगे, तो रहेंगे आपके दो। ओके यानी कि दो पॉइंट सात आपको यहाँ पर मिल रहा है। बटे कितने, पिछला ईयर कौन सा है 2018 का, तो ये वाला, ओके 2017 वाला, तेरह पॉइंट पाँच इंटू हंड्रेड। ओके पॉइंट पॉइंट निकाल लो, कितने हुए सत्ताईस बटे कितने हुए एक सौ पैंतीस इंटू हंड्रेड। यहाँ पर देखिए हंड्रेड है तो सत्ताईस को हंड्रेड से इंटू करेंगे तो कितने होंगे, सत्ताईस सौ तो मिलेंगे, है ना। अब देखिए सत्ताईस सौ को किसके साथ डिवाइड करना है, एक सौ पैंतीस से डिवाइड करना है। तो चलिए एक सौ पैंतीस का पहाड़ा पढ़ना है, फिर से एक सौ पैंतीस को दो से अगर इंटू करते हैं तो पाँच दूनी दस, यहाँ पर वन थ्री, तीन दूनी, तीन दूनी छः, छः एक सात, ओके और दो एक ना दो, दो सौ सत्तर मिल जाता है। यहाँ पर आपको बढ़िया बात है, यहाँ पर दो से अगर करते हैं तो दो सौ सत्तर मिल जाता है आपको। तो यहाँ पर ये शून्य रहा ना, वो यहाँ पर देखिए सारा जीरो जीरो बन गया ना, तो ये शून्य रह, रह गया, उसे ऊपर की ओर ले जाए, आ गया आपका बीस।
चलिए ओके, बीस पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो लगा सकते हो क्योंकि अभी आगे कुछ भी भाग नहीं चलता है। अब देखते हैं 2019 की बात करते हैं। 2019 में क्या है, 2019 यहाँ पर है, इन दोनों को देख लीजिए, इन दोनों का डिफरेंस निकाल लीजिए। नौ में से दो जाएंगे तो कितने रहेंगे, सात रहेंगे, पॉइंट लगा लो। पंद्रह में से चौदह जाएगा तो एक रहेगा। ओके, यहाँ पर चलिए पिछला ईयर कौन सा है 2019 का, तो 2018 क्या है, पंद्रह पॉइंट नाइन, पंद्रह पॉइंट नाइन इंटू हंड्रेड। चलिए अब पॉइंट से पॉइंट कट गया ना दोस्तों, पॉइंट से अगर पॉइंट कट जाता है, चलिए पॉइंट से पॉइंट कट गया। अब देखिए कितने रहे, सत्रह बटे एक सौ उनसाठ। अब देखिए ये इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, ज़ीरो ज़ीरो यहाँ पर ऐड कर दीजिए, कितना मिला, सत्रह सौ बटे एक सौ उनसाठ। चलो कर लीजिए सत्रह सौ बटे एक सौ उनसाठ। ओके, तो एक सौ उनसाठ को अगर दो से एक सौ उनसाठ को आप क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई करेंगे, नौ दूनी अट्ठारह, यहाँ पर वन, पाँच दूनी दस, दस एक ग्यारह, ऊपर एक दो एक करना दो, दो तीन, तीन सौ अट्ठारह आ जाता है ना, तो बढ़ बढ़ जाता है ना, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एक सौ उनसाठ आ गए है ना। अब देखिए यहाँ पर दस में से नौ जाएगा तो एक यहाँ पर छः, छः में से पाँच जाए तो एक, और यहाँ पर एक में से एक जाए जीरो, ऊपर से उतार लो जीरो को, के एक सौ दस आता है। अब देखिए ये क्या होगा आपका, यहाँ पर आगे भाग नहीं चल रहा है, यहाँ पर जीरो दिया हुआ है फिर भी भाग नहीं चल रहा है, उसे उतारा फिर भी, तो यहाँ पर उस जीरो को रख दीजिए और फिर पॉइंट लगा दीजिए, यहाँ पर जीरो रखकर यहाँ पर जीरो लगा लीजिए। ओके, अब देखिए यहाँ पर आपको क्या दस पॉइंट मिल रहा है ना, तो यहाँ पर लिख दीजिए ना दस पॉइंट। अब आगे कोई प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं, अगर आपको करनी है तो आप घर पे बैठकर प्रैक्टिस कर सकते हैं कि पॉइंट के बाद कितने आते हैं, लेकिन हमें यहाँ पर यहाँ से ही आंसर मिल जाता है। यहाँ पर क्या पूछा है कि प्रतिशत वृद्धि सर्वाधिक कहाँ पर रही, वृद्धि या कमी जो भी रही, लेकिन सर्वाधिक किस में रही। तो देखिए यहाँ पर नौ पॉइंट चार है, यहाँ पर तेईस पॉइंट सिक्स है, यहाँ पर बीस पॉइंट ज़ीरो है, और यहाँ पर क्या आता है आपका दस पॉइंट के समथिंग आता है ना। तो यहाँ पर आंसर दोस्तों क्या आएगा आपका, तो आप बोलेंगे मैम यहाँ पर तेईस पॉइंट सिक्स है, वो सबसे ज़्यादा वृद्धि या कमी जो भी हुई है वो यहाँ पर आपको दिखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आएगा, दो हज़ार सत्रह। क्या आएगा, दो हज़ार सत्रह, यानी कि C is the correct answer. ये था दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व करने हैं और बहुत ही स्पीडली करने हैं, डेली प्रैक्टिस करते रहेंगे तो बहुत ही इजी वे से आप निकाल सकोगे। यहाँ पर देखिए दस के बाद पॉइंट वाला मैंने इसीलिए नहीं निकाला क्योंकि यहाँ से ही हमारा आंसर बन जाता है। तो जब भी आप एग्जाम में बैठते हैं ना तो इस तरीके की बहुत सारी मेहनत नहीं करनी है, और हमें अगर यहाँ से ही आंसर मिल जाता है, अगर ला इस तरीके से हमें आंसर मिल जाता है तो हमें आगे उसकी प्रोसेस करने में टाइम वेस्ट नहीं करना है। ओके, आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। थोड़े लेंथी क्वेश्चन थे, दो तीन क्वेश्चन बहुत लंबे थे और एक क्वेश्चन में हमने जो भी सम करना था उसमें गलती कर दी। ओके, इसीलिए थोड़ा सा टाइम लग गया है, कोई बात नहीं। चलिए वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए और इस चैनल।